दोस्तों यूदो टीवी डस्टी में सुपरनाचुरल थ्रिलर से भरपूर का शोव प्रसारित किये जाते हैं लेकिन साल 2012 में प्रसारित हुए शोव अनामिका की तो कुछ बात ही अलग थी जिसमें डायन बनी अनामिका की कहानी को इसकदर खुबसूरती के साथ परदे पर प पर लाने वाले हैं जहां मरकुस सही सुना है आपने खबरों के माने तो एक बार फिर से आप सभी को अनामिका सीरियल का दूसरा पार्ट यानि की सीजन टू देखने को मिलने वाला है तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम जानेंगे के इस शो के सीजन टू में आखरकर कह कहानी से लेकर स्टार कास्ट क्या होगी और यह सीरियल कप तक टीवी पर तस्तक देने वाला है अगर आप जाना चाहते हैं इन्ही सब सवालों के चवाब तो मारे साथ इस वीडियो के आंथ तक बने रहे और साथे साथ अपने फेवरिट शो अनामिका के लिए वीडियो को पिशाचुनी आत्मा अनामिका से मिलते हैं जहां वो पिशाचुनी जीत से प्यार करने लगती है और अनामिका ने अपनी जीत को हासल करने के लिए कई तरह की चाली भी चली है इस तरह से ये सीरियल हमें काफी जादर टीस्टन टरंस देखने को मिले थे बस इसी तो इसके सेकंड पार्ट की डिमांड जोरो शोरों पर करने लगी थे बस आप तो दर्शकों की सी फर्माईश को जल्द ही पूरा करने आ रहे हैं शोमिकर रविराज अपनी टीम के साथ जिहां दोस्तों मिलकुत सही सुन रहे हैं आप खबरों की माने तो एक बार फिर से अनामिका सीजन टू सीरियल देखने को मिलने वाला है बताया जा रहा है कि अनामिका टू के स्टोरी लाइन पर काम करना शुरू किया जा चुका है जिसमें पहले से हट कर और बेहदी अलगा कहानी हमें देखने को मिलेगी जहां एक पिशा सेरियल के स्टार कास्ट कौन सी होगी तो आपके जानकारी के लिए बताते चले कि पिछली बार के तरहां लीड रोल में नजराने वाले अभी निता मुदित नारा है इस बार लीड रोल में कास्ट किया गया है लेकिन इस बार इनका साथ एनी गेल नहीं बलकि नाके इन कि इस बार हमें इनके पास धेरो मायावी शक्तियां और साज़शें देखने को मिलेंगी इन तीन लीड स्टार कास्ट के साथ ही सीरियल में एक चाइड आर्टेस की भी एंट्री हो रही है जो और कोई नहीं बलकि छोटी सरदारनी फेम अक्टरस केविन टक है जिनका किरद इसके अनॉस्मेंट करते हुए इसे फ्लोर पर लेकर आएंगे तो दोस्तों आप कितने एक्साइटेड हैं सीरियल अनामी का सीजन टू देखने के लिए आप हमें अपने रॉय कमेंट सेक्षन में जरूर बताएंगे का साथे साथ टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसे ह और इंट्रस्टिंग और दल्चस्प खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूले